हमें 20 से 25 टिकट कोई भी पार्टी देती है तो हम उसका ज़ोरों शोरों से स्वागत करेंगे, आभार व्यक्त करेंगे।
हमारे हक हकूक की लड़ाई है उसके लिए हम ये महापंचायत कर रहे हैं।
सबका साथ सबका विकास किया होगा, लेकिन हम जहाँ तक मानते हैं कि ब्राह्मण का कोई विकास नहीं हुआ।
जो भी राष्ट्रीय पार्टियां हमारी मांगों को पूरी करेंगी हम उनका समर्थन करेंगे।
तेईस सीट चाहिए ब्राह्मणों को, तो बाकी छत्तीस बिरादरी कहाँ जाएगी?
ब्राह्मण ने जब जब अपनी आवाज़ को उठाया है तो राष्ट्रीय पार्टियां सोचने के ऊपर मजबूर हुई हैं।
ब्राह्मण कल्याण बोर्ड की स्थापना की मांग कर रहे हैं भाई साहब।
नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त विनोद शर्मा और चुनाव का बिगुल बज चुका है और लोग इंतजार कर रहे हैं किसको टिकट मिलेगी, कौन पहुंचेगा चंडीगढ़, लोग किसको वोट देंगे। और उससे बड़ी अब समाज की बैठकें होने लगी हैं, लोग पंचायतें कर रहे हैं अलग अलग गांव स्तर पर, समाज स्तर पर, और जातियों के लोग अब सोच रहे हैं कि मेरी जाति के नेता को टिकट मिल जाए, हमारी जाति को प्रायोरिटी दी जाए। बहुत सारी लोगों की मेरे पास कॉल आती हैं, ऐसी एक कॉल आई, आज प्रेस कॉन्फ्रेंस थी भिवानी के ब्लू ताज होटल में, और फिलहाल यहाँ पे इनसे बात करेंगे, जानेंगे। ये ब्राह्मण समाज के लोग आज पंचायत का एक आज इन्होंने ऐलान किया है, एक सितंबर को ये पंचायत कर रहे हैं आने वाले इलेक्शन को लेकर के। तो मेरे साथ टीके भाई हैं, पीछे भी आपका एक प्रोग्राम मैंने कवर किया था।
जी भाई साहब।
brahmin samaj की मांगे अब तक चल ही रही हैं। जी
सर्वप्रथम तो आपका हार्दिक आभार भाई साहब। और दूसरे नंबर पर ये है, सर्व brahmin samaj जिला भिवानी द्वारा आयोजित एक ब्राह्मण महापंचायत का आयोजन किया जाएगा, सब भाइयों के, बड़े बुजुर्गों के व युवा साथियों के साथ सहयोग से। उसमें हमारी brahmin samaj की मांगे हैं और वो हम राष्ट्रीय पार्टियों से के आगे रखेंगे भाई साहब। जो भी राष्ट्रीय पार्टियां हमारी मांगों को पूरी करेंगी हम उनका समर्थन करेंगे।
जी।
हमारी मुख्य मांगे हैं भाई साहब, सर्वप्रथम तो हमारे हरियाणा प्रदेश में हर ज़िले में राजनीतिक प्रतिनिधित्व मिले, हर ज़िले में कम से कम एक टिकट मिले।
हम्म।
दूसरा नंबर है भाई साहब, हमारा ई डब्ल्यू एस है, उसमें हमारा वर्गीकरण किया जाए और आयु सीमा में कम से कम पाँच साल की छूट हो और शुल्क में भी हमें छूट मिलनी चाहिए, क्योंकि आरक्षित जो होता है वो बेहद गरीब और ज़रूरतमंद होता है, तो उनके साथ भाई साहब अन्याय या भेदभाव हमने नहीं करना चाहिए। तीसरा नंबर, ब्राह्मण कल्याण बोर्ड की स्थापना की मांग कर रहे हैं भाई साहब। चौथा नंबर भाई साहब, जो हमारे राष्ट्र के लिए जिन्होंने प्राणों की आहुति दी, वो सभी धर्मों में हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई और छत्तीस बिरादरी सभी ने मिलजुल कर संघर्ष किया भाई साहब और अपने प्राणों की आहुति दी, उनको भारत रत्न मिलना चाहिए। पांचवा नंबर भाई साहब, हमारे गोल्ड जो रेजिमेंट थी उसका पुनर्गठन किया जाए, उसको बहाल किया जाना चाहिए।
जी।
ये मांगे हैं हमारी भाई साहब। जो भी पार्टियां हमारी मांगे मानेगी हम उनके साथ हैं।
अच्छा भाई साहब, एक बात कही इन्होंने कि तेईस सीट चाहिए ब्राह्मणों को, तो बाकी छत्तीस बिरादरी कहाँ जाएगी? तेईस आप मांग ले तो कुछ और कास्ट मांग लेती हैं, कितना आपका परसेंटेज के हिसाब से तो कहीं खड़े नहीं हो पाते, तेईस सीटें मांग रहे हैं।
विनोद जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपके चैनल का कि आप इसकी कवरेज कर रहे हैं।
देखिए, पंद्रह साल से आप देख रहे हो कि हमको जो हमारी राजनीतिक भागीदारी थी वो हरियाणा प्रदेश से नहीं मिली है। छत्तीस बिरादरी की आपने बात की, छत्तीस बिरादरी को वो क्या देते हैं क्या नहीं देते हैं वो उनका अपना मत है। ब्राह्मण ने जब जब अपनी आवाज़ को उठाया है तो राष्ट्रीय पार्टियां सोचने के ऊपर मजबूर हुई हैं। तो हम भी इस मुहिम के अंदर ये जो हमारी पांच मांगे हैं, मेरे से पहले मेरे भाई ताड़केश्वर कौशिक जी ने बताया, पाँच छः महीने से हम इस मुहिम पे कार्य कर रहे हैं और अभी नहीं तो कभी नहीं। सबका साथ सबका विकास वाली बात आती है। दस साल तक भारतीय जनता पार्टी का राज रहा, सबका साथ सबका विकास किया होगा, लेकिन हम जहाँ तक मानते हैं कि ब्राह्मण का कोई विकास नहीं हुआ। हमारे ये पांच मुद्दे करीबन करीबन दो साल से सरकार के पास जा चुके हैं। किसी भी सरकार के अधिकारी ने और किसी भी सरकार के नेता ने हमारी बातों को नहीं मांगा। अब हम ये चाहते हैं कि समय हो चुका है, चुनाव की रणभेरी बज चुकी है, एक अक्टूबर को हरियाणा प्रदेश का चुनाव है। उससे पहले भी अगर भारतीय जनता पार्टी का शीर्ष नेतृत्व हमारी इस मांगों को मान लेता है तो हम पुनः एक बैठक करके उस पर विचार करेंगे और समाज फैसला लेगा। समाज से बड़ा कोई भी नहीं है। brahmin samaj का ये सर्व brahmin samaj का कार्यक्रम है। भिवानी का जो है ना पूरा विधानसभा क्षेत्र, जिसमें छः के छः जिले, छः के छः विधानसभा क्षेत्र आते हैं, वो मेहमानों का इंतज़ार करेगा, मेज़बानी करेगा और हम इस महापंचायत को एक बहुत बड़ा रूप देंगे आप लोगों के सहयोग से। इससे पहले भी जो है ना आपने एक बात साथी ने सवाल किया था कि भाई आप अपनी अपनी जाति की आवाज़ उठाते हैं, अरे छला तो ब्राह्मण ही गया है, अगर ब्राह्मण मजबूत होगा तो छत्तीस बिरादरी अपने आप मजबूत हो जाएगा। आपने पीछे देखा है जब जब तख्त के ऊपर ब्राह्मण बैठा है हरियाणा प्रदेश में, जब तक ब्राह्मण का राज आया है, मुख्यमंत्री रहा है, उसने हमेशा से छत्तीस बिरादरी का भला चाहा है। ये वर्गीकरण तो अभी हो गया है, इस वर्गीकरण की ठगी के लिए तो हमें महापंचायत करने की जरूरत पड़ती है, अपनी मांगों को उठाने के लिए महापंचायतों का आयोजन करना पड़ रहा है। अगर समाज अपनी सामाजिक भागीदारी के हमारे समानता की भागीदारी देता तो विनोद जी कोई ज़रूरत नहीं थी महापंचायत करने की।
जी, तो क्या कुछ कहेंगे जिस तरीके से ये मांगे मांगी जा रही हैं, अगर पार्टियां नहीं मानती तो क्या किस तरह पर फैसला लिया जाए?
अगर पार्टियां नहीं मानती हैं तो जैसे हमारे बुजुर्ग हैं उनके सानिध्य में रह करके जो भी हमारा उनके जो निर्णय लेंगे उसके साथ हम और ज़्यादा बढ़ चढ़ कर भाग लेकर के जोर शोर से और ज़्यादा बड़ी पंचायत करेंगे। और फिर भी अगर कोई बात नहीं होती तो हम अपना उम्मीदवार खुद चुनेंगे और उसको खड़ा करेंगे।
तो एक तारीख को पंचायत में कोई कैंडिडेट वगैरह राजनीतिक लोग भी बुलाए गए?
भाई साहब सब भाईचारा बुलाया गया है, अगर कोई कैंडिडेट आए भी ना तो भाईचारे में आएगा, न कि राजनीति के लिए। हमारी जो मुख्य मांगे हैं ना उनके लिए हम मनवाएंगे, ना कोई राजनीति की बात होगी वहाँ पे। हमारे हक हकूक की लड़ाई है, उसके लिए हम ये महापंचायत कर रहे हैं और उस दिन जोरों शोरों से दिखा भी देंगे।
अच्छा, इस पंचायत से कितना असर पड़ेगा और पार्टियों पर कितना प्रेशर होगा, और पार्टियों ने फैसला नहीं लिया तो क्या कुछ हो सकता?
देखिए विनोद जी, सर्वप्रथम तो मैं आपका धन्यवाद करना चाहूँगा कि आपने हमारे लिए समय निकाला। एक बहुत ही भव्य ब्राह्मण महापंचायत का आयोजन brahmin samaj भिवानी करने जा रहा था, किंतु एकदम से जो अपडेट आई है इलेक्शन की, आचार संहिता लगी, तो हमने इस फैसले पे थोड़ा सा विराम दिया है और अब हमने ये कार्यक्रम एक सितंबर 2024 को भगवान परशुराम मंदिर में आयोजित किया, जिसका समय सारणी रहेगी सुबह प्रातः दस बजे। तो देखिए, काफ़ी साल पहले, 20-25 साल पहले 20 से 25 हमारे विधायक हुआ करते थे ब्राह्मण जाति के। तो उसके बावजूद अब यहाँ पर भिवानी में लगा लो आप, भिवानी में चालीस पैंतालीस हज़ार वोट के लगभग ब्राह्मणों के माने जा रहे हैं। दादरी में भी काफ़ी वोट है, तीस पैंतीस हज़ार, और तोशाम में भी, और बुवानी खेड़ा में भी ब्राह्मण किसी ना किसी को मदद करते, किसी ना किसी को विधायक बनाते हैं। लेकिन हमें काफ़ी वर्षों से, दस पंद्रह वर्षों से संघर्ष करना पड़ रहा है और वंचित रह गया हमारा समाज। तो brahmin samaj चाहता है कि अपनी अगुवाई के लिए, अपने बच्चों के भविष्य के लिए हम सरकार से, सरकार के नुमाइंदों से, चाहे बीजेपी सरकार हो चाहे कांग्रेस सरकार हो, कम से कम हमें दो या तीन सीट भिवानी ज़िले में दी जाए। और उसके बावजूद भी हम ये चाहते हैं कि हमसे पहले टीके भाई ने बताया कि तेईस ज़िले के लगभग अपने हरियाणा में है, तो लगभग हर ज़िले में ब्राह्मण का एक बनता है। और इसके कारण बनने के बावजूद यदि हमें 20 से 25 टिकट कोई भी पार्टी देती है तो हम उसका ज़ोरों शोरों से स्वागत करेंगे, आभार व्यक्त करेंगे।
अच्छा ठीक है भाई, एक बात बता दो, ये सवाल बड़ा खड़ा हो गया है, बीस बीस सीटें मांग लो, पांच चार बड़े समाज मांग लेंगे तो आम आदमी कहाँ जाएगा, आम समाज कहाँ जाएगा, जिनके कम वोट हैं वो कहाँ जाएंगे फिर?
ऐसा भाई साहब, हम छत्तीस बिरादरी का सम्मान करते हैं, हम किसी का हक नहीं खाना चाहते और न किसी का हक खाना चाहिए। हम सभी का सम्मान करते हैं, सबको उनका हक मिलना चाहिए। हम किसी के विरोध में नहीं है, न हम किसी के समर्थन में पार्टी के। हमारा हक हमारे को मिलना चाहिए। अठारह पॉइंट तीन सात परसेंट हमारे ब्राह्मण समाज की हरियाणा प्रदेश में है भाई साहब जनसंख्या, तो उसके हिसाब से जो परसेंटेज बनती है, जिसकी जो परसेंटेज बनती है उस हिसाब से दे दो दोनों पार्टियां, ठीक है ना। तो हम स्वागत करेंगे, हम ये नहीं कहेंगे कि भी उस जाति को क्यों नहीं दिया, उस जाति को दे दिया तो हम विरोध करेंगे। हम सबका सम्मान करते हैं, सब हमारे भाई हैं, हम सबके भाई हैं।
तो किसी पार्टी से टिकट मांग रहे हैं या फिर कोई भी पार्टी आपको?
हम राष्ट्रीय पार्टियों से टिकट मांग रहे हैं भाई साहब, मुख्यतः सभी को पता है भी कांग्रेस और बीजेपी से राष्ट्रीय पार्टी है भाई साहब, ठीक है ना। और हमें ये चाहते हैं भी दोनों में से जो भी मांगेगी हमारी मांगों को पूरा करेगी, हम सब भाई सामूहिक निर्णय लेकर उनके साथ रहेंगे।
अच्छा, यहाँ पे है ना मुझे ज़्यादा लोग दिखाई नहीं दिए। सबसे बड़ी बात है आपके कास्ट के, आपके समाज के राजनेता नज़र नहीं आते। जिस तरह से जब समाज की मांग होती है और जब टिकटें आप लोग उन्हीं के लिए मांग रहे हो।
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, ये समाज का कार्यक्रम था। हमने brahmin samaj के जो है ना टिकटार्थियों को इस कार्यक्रम में नहीं बुलाया गया। समाज ने फैसला लिया कि अगर कोई टिकटार्थी बन के आता है तो वो अपने घर रहे, भाई समाज का साथी या भाई बन के आता है तो हमारे बीच रहेगा और हम उसकी आवाज़ को उठाएंगे। हम किसी व्यक्ति विशेष से नहीं बंधे हुए, किसी व्यक्ति किसी एक पार्टी से नहीं बधे हुए। आपको पता है कि हरियाणा प्रदेश में सीधा चुनाव होना है, भारतीय जनता पार्टी की और कांग्रेस की टक्कर होनी है। और आप इस बात को स्वीकार करें ना स्वीकार करें, मैं एक बात आप लोगों से कहना चाहता हूं कि आप लोग हमारी आवाज़ को पहुंचाएं, क्योंकि यहाँ जब सर्वे की रिपोर्ट आती है तो कुछ अधिकारियों के द्वारा हमारी सर्वे की रिपोर्ट को भी ऊपर तक नहीं पहुंचाया जा सकता, जिससे हमारी भागीदारी नहीं रहती। आपने अभी ताड़केश्वर जी से एक सवाल किया था कि जो माइनॉरिटी में पार्टियां हैं, वो जातियां हैं, वो कहाँ जाएंगी। आप एक देखिए, आज हरियाणा प्रदेश का शीर्ष नेतृत्व माननीय मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी जी कर रहे हैं। आप सैनी समाज की कितनी भागीदारी है हरियाणा प्रदेश के अंदर, और हमारी सबसे ज़्यादा भागीदारी है। तो ऐसी बात नहीं है, जो योग्य होगा हमारे समाज में भी जो योग्य होगा हम उसको आगे करेंगे और उसी को टिकट दिलाने का प्रयास करेंगे। हमारी यही नैतिकता, हमारी यही मांग है। हम ज़्यादा न कहते हुए आप लोगों से एक ही अनुरोध करते हैं कि आप भी इस कार्यक्रम में आएँ, इसको मजबूत बनाएं, इसकी कवरेज करें और सभी साथियों को बुलाएं और हमारी आवाज़ को जितनी हरियाणा प्रदेश में बुलंद कर सकते हैं उस ज़्यादा से ज़्यादा बुलंद कीजिए।
जी, तो फिलहाल इस वीडियो को शेयर कर दें। आने वाले एक सितंबर को ब्राह्मण फैसला लेने जा रहे हैं भिवानी से। वक्त काफ़ी कम रह गया है, लोग इंतजार कर रहे हैं कब तक टिकटें आएंगी और टिकटों से पहले ये पंचायतें क्या तय करेंगी, क्या पार्टियों पर असर पड़ेगा या फिर पार्टियां दिल्ली में बैठकर बंद कमरों में अपनी मर्जी के फैसले लेंगी। शायद अब की बार ऐसा नहीं होगा, क्योंकि करो या मरो की स्थिति कांग्रेस और बीजेपी दोनों के लिए है। कांग्रेस आने का इंतजार कर रही है और बीजेपी ना जाने का इंतजार कर रही है। दोनों को कुर्सी चाहिए और कुर्सी की लड़ाई है। इस दौरान कोई भी चूक नहीं होगी, इसलिए सर्वे भी बेहतरीन तरीके से करवाई जा रही हैं। एक एक नहीं बल्कि छः छः एजेंसियां लगी हैं और पार्टी अपने स्तर पर काम कर रही हैं। अब की बार देखते हैं ऊंट किस करवट बैठता है और किसके हिस्से कुर्सी आती है, किसके हिस्से चौधर आती है। इस वीडियो को शेयर करें, तब तक के लिए धन्यवाद। राम राम, जय हिंद।